इस तेजी में छोटे सरमाएकारों को कुछ मिला? Higher the risk, higher the return, इस मंत्रा को stock market पे कैसे साबित करेंगे? क्यों कि बहुत सारे लोग इस वक्त शशदर हैं, हैरान हैं, परेशान हैं, लेकिन कुछ लोगों को तो बिल्कुल भरोसा नहीं है और वो इसे मसनूई तेज़ी समझते हैं, और कुछ लोग इस रैली में शामिल हो गए हैं और वो एंजॉय कर रहे हैं इस तेज़ी को। इन सब के बारे में हम एक एनालिसिस करेंगे, लेकिन आप इस वीडियो को आखिर तक देखना मत भूलिएगा और don't forget to subscribe my channel. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Shakil Anwer Kamal और हाजिर खिदमत हूं आपके सामने stock market का वीकली राउंड अप लेकर के। और एट्थ ऑफ दिसंबर फ्राइडे की जब क्लोजिंग हुई है तो stock market ने अपना नया लेवल टच किया है 66,000। जी, इतनी रैपिड तेज़ी हो रही है stock market के अंदर कि बहुत सारे लोगों को ये हज़म नहीं हो रही है। बहुत सारे लोग इसे मसनूई समझते हैं, बहुत सारे लोग इस परेशानी में, हैरानी में मुब्तला हैं कि क्या हम कब इन्वेस्ट करें, कैसे इन्वेस्ट करें, हम क्यों इन्वेस्ट करें। इसी सवाल और जवाब में वो गाड़ी छूटती जा रही है उनसे। लेकिन बहुत सारे लोग इस रैली का हिस्सा हैं और वो एंजॉय कर रहे हैं इस रैली को। आज हम stock market के अंदर जो छोटे सरमाएकार हैं उनके बारे में बात करेंगे, क्योंकि उनकी हैरानी और परेशानी उन उसकी वजह क्या है। उसकी वजह है कलील सरमाया। इफ़ एंड बट्स तो हमेशा ही मार्केट में होते हैं। इस मार्केट के अंदर जो भी काम करता है उसको रिग्रेट्स हमेशा ही रहेंगे, क्योंकि आप सारा कुएं का पानी पी नहीं सकते। इसी तरह stock market अगर प-, चालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार पॉइंट से आज पैंसठ हज़ार, छियासठ हज़ार पॉइंट हो चुकी है, पच्चीस हज़ार पॉइंट बढ़ चुकी है, तो हर एक ने कुछ ज़्यादा कमाया हो ये ज़रूरी नहीं है, क्योंकि जिसके पास ज़्यादा सरमाया होगा वो ज़्यादा बड़ा रिस्क लेता है। इसीलिए अंग्रेज़ी में कहते हैं ना कि higher the risk higher the returns. But how does this mantra play out for small investors in a relentless bull market? आज हम देखते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि इस तेज़ी में stock market के अंदर सरमायाकारों ने क्या कमाया और उन्हें छोटे सरमायाकारों को खुसूसन क्या चैलेंजेस दरपेश हैं, क्योंकि मार्केट तो रुक नहीं रही है। देख लें आप, मार्केट रोज़ाना की बुनियाद पर कभी हज़ार पॉइंट, पंद्रह सौ पॉइंट, पाँच सौ पॉइंट बढ़ रही है और हर बढ़ता हुआ पॉइंट और हर गुजरता हुआ दिन छोटे सरमायाकारों के लिए हसरत व यास, उम्मीदी और नाउम्मीदी का एक बादल लेकर के आता है और वो सॉरो एंड डिज़ायर की कैफियत से गुजर रहे होते हैं। ऐसा क्यों होता है? So let's discuss the strategy for small investors in such a scenario.
आइए पहले मैं आपको दो दुनिया के लेजेंडरी investors हैं, george soros और larry hite, उनका क्या कहना है ऐसी मार्केट के बारे में और उनके ज्ञान से भी मैं आपको आगाह करता हूं। सबसे पहले george soros ये एडवाइस करते हैं कि survive first and make money afterwards, यानी कि पहले अपनी बका का इंतज़ाम करो और फिर पैसा कमा लेना। उनका लॉन्ग टर्म विजन है मार्केट के लिए और वो कहते हैं कि लॉन्ग टर्म विजन से काम करना मार्केट में बहुत ज़रूरी है। जबकि Larry Hite encourages a bold approach stating if you did not bet you can not win. Larry Hite कहते हैं जो डर गया वो मर गया। It's all about assuming calculated risk while safeguard your money. आपको कैलकुलेटेड रिस्क लेना है। तो कहने का मकसद ये है कि अगर आपके पास छोटा सरमाया है, आपके पास कलील आमदनी है, तो भी आप stock market में बेट ज़रूर कीजिए, आप stock market में सरमायाकारी ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपकी कैपेसिटी के मुताबिक stock market आपको रिटर्न देगा, जो कि दीगर जो एसेट क्लासेस हैं इस वक्त उनसे ज़्यादा रिटर्न stock market इस वक्त दे रही है। All you need is a good mentor, it's a good portfolio manager, it's a good advisor.